हुआ है हलो फ्रेंड्स एलिगंस लिए की यूटूब के में ड्र आश्रतोस आपका सागत करता हूं आज का टॉपिक है हो है लेजर स्कीन टाइट नहीं दोस्तों आपको लगेगा कि लेजर से स्कीन कैसे टाइट हो सकता है तो आप जान सकते हैं कि लेजर एक तरह का लाइट है और वो बॉड़ी में एब्जोब होके उसकी अलग अलग ताइट का रियक्शन देता है तो जो स्कीन टाइटनी के लिए लेजर होते हैं वो आपके अंदर कोलेजन रिजनरेशन करते हैं मैंने आपके स्कीन के नीचे जो इलास्टिस्टी देने वाले और मजबूती देन करते हैं वो आपको वहां पर रिजनरेट करके देते हैं वो आपकी स्कीन को माइक्रो डेमेज कंट्रोल डेमेज करते हैं और वो डेमेज को रिपेर करने के लिए सरीर अपने आप नया अच्छा कॉलेजन बनाती है जब बॉड़ी के स्कीन के नीचे अच्छा कॉलेजन बन करते हैं mostly forehead हैं यह सब एरिया के लिए आप लेजर स्किन टाइटनिक का प्रयोग कर सकते हैं यह डेकर प्रोसीजर होती है इसमें आपको बहुत ज़्यादा रेस्ट या एनेसेश्या लेने की जरुवत नहीं पड़ती है इसमें हलका सा चारपान दिनों के लिए आपको लेजर की किया हुआ है ऐसा effect पता चलता है और इसके बाद यह सब नॉर्मल हो जाता है आपकी स्कीन दिरे दिरे टाइट हो जाती है इसके करीब चार से पांच सीटिंग लगते हैं अच्छे रिजर्स के लिए और आप maintenance सीटिंग भी करा सकते हैं लेजर फर स्कीन टाइटनिंग के बारे में अगर आप कोई जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारे contact details यह वीडियो के एंड में हैं उसके उपर आप हमें सुबह अंच से लिए सांब के बीच contact कर सकते हैं और आपने आपका अमोले समय निकल के वीडियो देखा इसके लिए आपका धनिवाद थाका बारे सकते हैं खायाओ